तो D-Brogly's wavelength of electron, important है CBSC के लिए D-Brogly की wavelength इलेक्ट्रोन के लिए तो D-Brogly कहता है कि चलो एक काम करते है हम एक electron को move करवाते है जब electron move करेगा तो move कैसे करेगा आप उसे energy देंगे energy कितनी देंगे VV लगा के तो charge into potential is energy तो आपने कितनी energy दी E into V तो उसने kinetic energy gain कर ली half mv square और kinetic का दूसरा form क्या होता है P square by 2m तो दोनों को equate कर देते हैं kinetic energy is equal to P square by 2m या E into V एक ही बात है तो अगर मैं इन दोनों को equate कर लूँ तो यहां से momentum आ जाएगा और ऐसी अगर मैं kinetic energy की जगा E into V लिखने तो भी एकी बात है तो momentum लिखने के दो यह momentum लिखने के दो तरीके है kinetic energy direct given है तो K put कर दो और वोल्ट की फॉर्म में किवन है तो EV put कर दो हमने क्या निकालने wavelength of electron दी बागली ने wavelength of किसी भी पार्टिकल का फॉर्मला तो दे ही दिया था है पी यह मारे पास दो दो फॉर्मूला है चाहिए यह यूज कर लो चाहिए यह यूज कर लो आंसर यह रहा तो इन अमेरिकल में काम आएगा इसके अंदर कल को यह भी पूच सकता है proton का lambda निकालो तो कोई पात नी मास किसका यूज कर लेंगे proton का और electron का का तो लेक्ट्रोन का लेकिन यह topic इसमें deal करता है lambda किसका निकालना है electron का तो एक काम करो mass of h पता है mass of electron पता है charge of electron पता है आप यहां पर सारा कुछ पुट कर दो mass e h तो solve करके आपके पास यह answer आएगा तो इसको आप box में डालो और याद कर लो कि moving electron का का जो lambda होगा वो इसके equal होगा clear यहां तक लेकिन यह formula सिर्फ moving electron के लिए ही लगेगा proton या neutron के लिए नहीं लगेगा उसके लिए आपको यही formula लगाने पढ़ेंगे क्योंकि यह derivation सिर्फ electron के लिए valid है clear यहां तक